अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं the debate. बहनों भाइयों, 9 दिसंबर को चीन की पीएलए ने यानी वहां की आर्मी ने एक बार फिर दुस्साहस करने की कोशिश की और भारतीय सेना ने अरुणाचल प्रदेश में बहुत करारा जवाब चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी यानी पीएलए को दिया और चीन को खदेड़ दिया। लेकिन पिछले दो सालों के भीतर ये तीसरा ऐसा वाक्य है कि चाइना की आर्मी बॉर्डर पर एग्रेशन दिखा रही है और हालात को दोहराने की कोशिश और बॉर्डर को बदलने का प्रयास कर रही है। भारत की संसद में आज रक्षा मंत्री ने जब इस बात की जानकारी दी तब पता चला कि 9 दिसंबर की रात को तवांग के इलाका, जो अरुणाचल प्रदेश का सीमावर्ती इलाका है, वहां पर क्या हुआ था। लेकिन भारतीय सेना के शौर्य ने एक बार फिर साबित किया कि चीन को खदेड़कर भारत ने अपनी ताकत दिखाई है। लेकिन आने वाले वक्त में अरुणाचल प्रदेश या बॉर्डर पे हालात कैसे होंगे, इसके बारे में हमें ठोस रणनीति बनाने की आवश्यकता है। आज की परिचर्चा हम इस विषय पर करने वाले हैं। बहनों भाइयों, चीन का एग्रेशन लगातार बढ़ता जा रहा है। डोकलाम के बाद ईस्टर्न लद्दाख 2020 और उसके पश्चात 9 दिसंबर यानी चार दिन पहले जो कुछ भी अरुणाचल प्रदेश के सीमावर्ती इलाके तवांग में हुआ, ये निश्चित तौर पर पूरे देश, भारत की जनता, भारत की सरकार के लिए बहुत कंसर्न का विषय है, क्योंकि चाइना लगातार सीमावर्ती इलाकों में एग्रेशन दिखा रहा है। डोकलाम के बाद ईस्टर्न लद्दाख और अब तवांग। चीन चाहता क्या है और चीन के मंसूबे क्या हैं? चीन बेहद ही खतरनाक प्लान पे काम कर रहा है। दुनिया में सिर्फ चीन अकेला ऐसा मुल्क है जो जहां चौदह देशों की सीमाएं उससे मिलती हैं और अधिकांश के साथ उसका बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा है। चीन हमेशा ताकत के सहारे अपने आस पड़ोस के मुल्कों पर, उनकी ज़मीन पर कब्जा करना चाहता है और चीन के विस्तारवादी नीति कोई अभी से नहीं है, माओ के ज़माने से है। लेकिन उन्नीस सौ बासठ से लेकर अब तक भारत ने चीन से क्या सबक लिया है, क्या सीखा है और चाइनीज अग्रेशन का जवाब क्या है? आज जब भारत की संसद में देश के रक्षा मंत्री ने स्थिति स्पष्ट की और एक स्पष्टीकरण जारी किया, तब लोगों को पता चला कि चाइना बॉर्डर पर तवांग के पास हुई यह घटना कितनी गंभीर थी। देश को चार दिन के बाद ये जानकारी मिली कि वहां पर फेस ऑफ की स्थिति थी, जवानों में आपस में फेस ऑफ हुआ, लड़ाई हुई, भारत की सेना के कुछ जवान घायल हुए जबकि चीन की तरफ काफ़ी सैनिक घायल हुए। लेकिन ये स्थिति क्यों है? दरअसल बॉर्डर एग्रीमेंट के तहत भारतीय और चाइनीज सोल्जर दोनों तरफ से कोई गन का इस्तेमाल नहीं कर सकता, लिहाजा जो भी डिस्प्यूट्स और लड़ाइयाँ होती हैं वो फेस ऑफ के जरिए यानी आमने सामने के युद्ध के जरिए होती है। आपको याद होगा कि ईस्टर्न लद्दाख में जो कुछ भी हुआ था, हमारे बीस जवान उसमें शहीद हुए थे। चीन के भी सेना के तमाम जवान वहां मारे गए थे।
लेकिन ये स्थिति ईस्टर्न बॉर्डर पर हमारे यहाँ लगातार खतरनाक मोड़ लेती जा रही है। ऐसा क्यों हो रहा है और इसका जवाब क्या है? हमें इसके कारणों को भारत सरकार को भी चिंता करनी चाहिए और इसके बारे में व्यापक रणनीति बनाने की आवश्यकता है, कूटनीतिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर और सैन्य रणनीति भी बनाने की आवश्यकता है। क्यों? क्योंकि भारत अब दो बॉर्डर पर एक साथ उसे तैयारी करनी पड़ रही है। वेस्टर्न बॉर्डर जहां पाकिस्तान बैठा हुआ है, जो हमारा परंपरागत दुश्मन है, और दूसरा चीन का एग्रेशन लगातार बढ़ता जा रहा है, सियाचिन से लेकर अरुणाचल और उसके आगे भी डोकलाम तक। हम जवाब कब देंगे चीन को, ये देखने वाली बात होगी। क्यों? क्योंकि सिर्फ ऐप पर बैन लगा देने से चीन की मंसूबे पर रोक नहीं लगाई जा सकती। चीन के खिलाफ निर्णायक और कड़ी कार्रवाई करने का वक्त है, क्योंकि चीन के जो मंसूबे हैं वो खतरनाक हैं और कई बार हमें इसके बारे में वार्न किया जा चुका है। तो भारतीय सेना ने अपने शौर्य और अपने पराक्रम का इस्तेमाल करते हुए जिस तरह चीन की सेना को तवांग के आगे खदेड़ा, इस पर भी पूरे भारत की जनता को और हम सबको महान गर्व है। हमें गर्व है उन सैनिकों को जो बेहद दुर्गम इलाके में, बेहद खतरनाक हालात में और बहुत ही खराब मौसम में भी चीन के इस एग्रेशन का मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं, पटक के मार रहे हैं उनको। क्यों? क्योंकि आमने सामने की लड़ाई है। चीन के सैनिकों को दौड़ा दौड़ाकर भारतीय सैनिकों ने बहनों भाइयों पीटा। हमें इस बात पर गर्व होना चाहिए। हर भारतीय गौरवान्वित है, क्योंकि जिस माहौल में वहां पर वार हो रही है वो एकदम डिफरेंट टेरिटरी है, अलग जोन है, अलग रणनीतिक कौशल की वहां आवश्यकता है। इसीलिए मैं कहता हूं हर एक भारतीय को अपनी सेना पर महान गर्व करना चाहिए। जो कुछ भी तवांग के भीतर भारतीय सेना ने करके दिखाया है, हम सब के मन में उनके लिए असीम सम्मान है। और प्रत्येक भारतीय का कर्तव्य है कि अपने सैनिक के साथ खड़ा नजर आए। लेकिन यह वक्त इस बात का भी है कि हमें अब ठोस रणनीति की आवश्यकता है। कब तक हम अपने सैनिकों को इस तरह के जोखिम में डालेंगे? तब तक जब तक कि चाइना के साथ हम अपने बॉर्डर डिस्प्यूट कूटनीतिक तौर पर या फिर सैन्य तरीके से उसको सेटल नहीं कर लेते हैं। हमें अब वक्त आ गया है कि चीन की रणनीति, चाइना पॉलिसी पर विचार करने की आवश्यकता है। आप कुछ बयान सुने, फिर आज की परिचर्चा को हम आगे बढ़ाएंगे।
चाइना के इस प्रयास का हमारी सेना ने दृढ़ता के साथ सामना किया है अध्यक्ष महोदय, और इस और इस फेस ऑफ में हाथापाई भी हुई है। भारतीय सेना ने बहादुरी से पीएलए को हमारी टेरिटरी में अतिक्रमण करने से रोका और उन्हें उनकी पोस्ट पर वापस जाने के लिए मजबूर कर दिया अध्यक्ष महोदय।
कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, नरेंद्र मोदी इसके प्रधानमंत्री है और जब तक भारतीय जनता पार्टी की मोदी सरकार चल रही है, एक इंच जमीन पर भी कोई कब्जा नहीं कर सकता।
हम यही चाहते थे कि चर्चा के बाद सुन के वो रिप्लाई दे, हम वो सुनने के लिए तैयार थे, लेकिन उन्होंने इस मसले को अपने ही तरीके से एक प्रचार लेने के लिए अपनी बात रखे और चले गए। ये देश के लिए अच्छा नहीं है। देश एकजुट रह के हम देश के एकजुटता के लिए, एकता के लिए सभी मिलकर काम कर रहे हैं।
जब ये सामने सामने दोनों पेट्रोल्स का सामना हो जाता है तो धक्का मुक्की भी हो जाती है। तो ये जो एक्टिविटी है ये होती रहती है, इसमें कोई अजीब सी बात नहीं है। लेकिन अजीब सी बात अभी टाइमिंग की है और जितने फोर्सेस इसमें इस्तेमाल हुए और चोटें लगी, क्योंकि पहले भी थोड़ी बहुत चोटें लगती रही हैं, लेकिन अभी क्या है कि हाथापाई जरा ज़्यादा हो गई है।
जख्मी तो हुए हैं, उनको गुवाहाटी में इलाज के लिए भेजा है, ऐसी भी खबर है। तो ये चाइना के बारे में हमें हमेशा बहुत सतर्क रहना है।